हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल CreateWealthWithAbhi के साथ। तो फ्रेंड, आज आप लोगों ने देखा होगा कि निफ्टी थोड़ा सा अच्छा मूवमेंट दिखाई, बट अभी हम इसको कंफर्मेशन नहीं मानेंगे कि अब निफ्टी फिर से एक लंबी रैली दिखा सकता है। वो सारी चीज़ें हम देखेंगे चार्ट के माध्यम से और <clears throat> डेटा के माध्यम से कि अभी क्या पॉसिबिलिटीज़ बन रही हैं, और जिसमें दो STOCKS हैं उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि इनमें अगले सिक्स मंथ के लिए, थ्री मंथ के लिए इसमें पोजीशन बना सकते हैं एक साल के लिए, और बहुत अच्छा यहाँ से रिटर्न देखने को मिल रहा है, जो कि monthly, weekly और डेली तीनों ही चार्ट पे, तीनों ही टाइम फ्रेम पे बहुत ही बढ़िया सेटअप बन रहा है। और यहाँ से एक अच्छा रैली और रिजल्ट भी उनका फाइनेंशियल भी बहुत ही बढ़िया आया है। तो आइए एक एक करके सबसे पहले एक बार हम निफ्टी का चार्ट देखते हैं कि क्या आउटलुक बन रहा है निफ्टी का। तो अभी आप देखोगे यहाँ पे हमने डेली टाइम फ्रेम लिया है और डेली टाइम फ्रेम पे आप देखोगे बहुत ही बहुत ही बढ़िया, इसको बिग बार कैंडल भी आप बोल सकते हो और एक अच्छी हैमर भी बोल सकते हो। तो बहुत ही अच्छी बिग बार कैंडल है यहाँ पे बनी हुई है और वन डे चार्ट पे। और उसके बाद जो नेक्स्ट कैंडल है बहुत ही अच्छा, आज की जो कैंडल है उसने कंफर्मेशन भी दिया है। तो यहाँ से हमें एक रैली देखने को मिल सकती है। बट अगर हम इसी को वन डे के चार्ट पे देखें, मैंने वन आवर का चार्ट ओपन किया है जिसमें आप देखोगे तो एमएसीडी क्रॉसओवर है और आरएसआई भी अच्छा काम कर रही है। यहाँ से आप देखोगे तो इस ट्रेंड को ये बिल्कुल सपोर्ट करते हुए चल रहा है। और और अगर ये एक बार इस ट्रेंड को निकल के 600 के लेवल को अगर एक बार होल्ड करता है, यहाँ पे क्लोजिंग देता है, तो एक अच्छा साइन होगा कि ये एक बार थोड़ा सा यहाँ पे फिर से टच करके रिट्रेसमेंट करके और फिर ऊपर की तरफ ये निकल जाए। तो ये निफ्टी में अभी चीज़ें ऐसी बन रही हैं, ऐसा सेटअप बन रहा है। लेकिन एफ आई का आज डेटा बहुत इंपॉर्टेंट होगा, देखते हैं एफ आई का क्या डेटा है। ठीक है, तो थोड़ा सा अभी पेशेंस रखिए और जल्दीबाजी करने की कोई ज़रूरत नहीं है कि अभी तुरंत अपने पैसे डाल दें कि अरे अब तो ये निफ्टी भाग जाएगी। और बहुत ही सुपर कंफर्मेशन 17,800 को एक बार जब निकलेगा ऊपर क्लोजिंग देगा तो बहुत ही अच्छी यहाँ से रैली हमें देखने को मिल सकती है। और उसके बाद जो ये तो रही निफ्टी, अब एक स्टॉक के बारे में हम देखेंगे। स्टॉक का नाम है indio count industry. Indo count industry चार हजार बावन करोड़ का इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है। जो करंट प्राइस चल रहा है वो दो सौ छह रुपये।
जो इसका 52 वीक हाई है तीन सौ पंद्रह रुपये है। और Indo Count engage in the home textile, ठीक है, bedding industry, the company is manufacturer exporter of the bed sheets, bed liner, ठीक है, पिल्लो, इस टाइप के चीज़ों में डील करती है। और आप इसकी अगर एक बार डिटेल में आप यहाँ पे देखोगे तो बेड शीट्स में है, ठीक है, फैशन वेडिंग्स में है, कोई leading manufacturer of fashion bedding and its collection include matching and complementary sheets, comforters, ठीक है, dots cover and quilts, pillow, shams, skirts, utility bedding में क्या है, मैट्रेस, पैड्स, ठीक है, मतलब हर टाइप के उसमें ब्रांड पोर्टफोलियो, इनके कोड ब्रांड पोर्टफोलियो 17 ब्रांड, ठीक है, living simple put whole comforter international sleep, ठीक है। इनका जो एक्सपोर्ट से आप देखो 95 परसेंट फाइनेंशियल ईयर 21 में, 93 परसेंट फाइनेंशियल 20 में, ठीक है, डोमेस्टिक में तो कम है लेकिन एक्सपोर्ट इनका बहुत ही अच्छा। US market accounted for two third of its total revenue, wow. तो ये चीज़ें हैं। और manufacturing facility, global pressure, marketing strategy, तो ये सारी चीज़ें आप डिटेल में एक बार देख लेना, वीडियो यहाँ पे लंबी हो जाएगी। उसके बाद हम आते हैं तो अभी जो ये इंडो काउंट का जो पी है वो 11.74 के पी पे ट्रेड कर रहा है, जो कि अरविंद से और इनसे कम है। और आप एक चीज़ देखो, इसकी सेल्स जो ग्रोथ आप देखोगे चार सौ बयालीस, पाँच सौ अट्ठारह, पाँच सौ सत्तासी, छः सौ सैंतीस, ठीक है, यहाँ जून में थ्री थ्री सिक्स से सीधे डबल हो गई यहाँ पे। गजब की इसने डिमांड। दिसंबर 2021 में 787 हाईएस्ट एवर, बहुत ही बढ़िया इसका रिस्पॉन्स रहा। और ऐसा भी नहीं है, आप देखो अदर इनकम इनकी माइनस ट्वेंटी वन करोड़ है कि अदर इनकम से जो भी चीज़ हुआ है ये सेल्स करके इन्होंने ये ग्रोथ अपना बनाया है। और रिजर्व देखो, ये कंपनी लगातार अपने रिजर्व पे भी काम कर रही है। 1406 करोड़ का रिजर्व है, बारोइंग 745 करोड़ की है, टेक्सटाइल पे है बारोइंग आप देखो कोई कोई, बट इनके पास तो एटलीस्ट इतना है कि ये अपनी बार, बारोइंग को ख़त्म कर देंगे तो भी इनके पास 700 करोड़ का कैश बच जाएगा। उसके बाद आप देखोगे जो एफ आई की होल्डिंग है वो nine point six eight percent है। और पब्लिक में भी देखो मुकुल अग्रवाल, ठीक है, गगनदीप, यूनिवर्थ फाइनेंस, तो इनके पास भी इधर माल पड़ा है। तो सारी चीज़ों को लेके बहुत ही अच्छा, बहुत ही ज़बरदस्त फंडामेंटल्स है। अब जो सबसे अच्छी चीज़ निकल के आ रही है वो है टेक्निकल। आइए टेक्निकल हम देखते हैं। अभी मैंने वन डे का चार्ट ओपन किया है। आप एक चीज़ देखोगे, स्टॉक यहाँ से 274 से गिर रहा है, बहुत ही धीमे धीमे, मतलब ऑपरेटर इसको इतना नीचे लाने की, रिटेलरों को निकालने की कोशिश कर रहा है कि मैं क्या बताऊं। वो वॉल्यूम, जिस वॉल्यूम से देख रहे हो आप, तेजी से ऊपर गया, उस वॉल्यूम बहुत ही मतलब एकदम स्लोली स्लोली यहाँ से लेके यहाँ तक स्टॉक ने नीचे की तरफ आया। और ऐसा नहीं है अभी हमें दिख रहा होगा कि यहाँ से कोई अब सपोर्ट नहीं बन रहा है, नीचे आ सकता है, बट ऐसा है नहीं। अभी हम इसको एक बार अब WEEKLY CHART पे देखते हैं। ये WEEKLY CHART ओपन किया है मैंने, तो आप एक बार ये WEEKLY CHART पे देखोगे, ये WEEKLY CHART है। WEEKLY CHART पे आप देखोगे तो एग्जैक्टली उसी पे 206 पे ही जो इसका वो है उसी के पास ये होल्ड कर रहा है। और I hope कि ये होल्ड करना चाहिए, नहीं तो ये फिर एक बार ये 170 का लेवल एक बार दिखा सकता है। बट मुझे लगता नहीं है कि जितनी धीमी से, धीमी गति से ये हल्का हल्का ऑपरेटर नीचे लाने की कोशिश कर रहा है, ये वन शॉट में बाउंस बैक मारेगा। और अगर इसी चार्ट को monthly पे ले जाते हैं, देखो कोई भी अगर एक चीज़ आप याद रखना, कोई भी चीज़ अगर हम लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट अगर हम प्लान करते हैं एक से दो साल तीन साल के लिए, तो हमें monthly CHART जरूर देखना चाहिए। अब आप monthly CHART पे देखोगे सेम वही चीज़ monthly CHART पे भी सेम वही चीज़ है, ठीक है। बहुत ही मतलब सुपर यहाँ पे ब्रेकआउट था और उसको रिटेस्ट किया है। तो यहाँ से मुझे लगता है कि यहाँ से indio count में एक अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है। और अगर हम स्टॉप लॉस की बात करें तो मैं जो स्टॉप लॉस इसमें लेके ट्रेल करूंगा वो 170 का स्टॉप लॉस होगा और monthly बेसिस पे। और यहाँ पे क्या होगा कि मैं अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करता रहूंगा और यहाँ पे जो टारगेट निकल के आएगा वो अगर मैं सीधा सीधा इस टारगेट की बात करूं तो अगर मैं यहाँ से भी इसको होल्ड करता हूं तो ये टारगेट 408 का टारगेट निकल के आता है, जो हर हाल में आना ही आना है। थोड़ा टाइम ले सकता है बट ये टारगेट डेफिनेटली निकल के आएगा, क्योंकि monthly, weekly and daily basis पे भी बहुत ही बढ़िया सेटअप बन रहा है। जो दूसरा हमारा स्टॉक है फ्रेंड वो है gokul refoil। हमने कई बार कवर किया और हमेशा इसने पैसे बना के दिए gokul refoil ने। अगेन मैं फिर इसको डिस्कस कर रहा हूँ, कुछ रीजन है, वो चार्ट पैटर्न दिखाता हूँ आपको।
मैंने ये गोकुल रिफॉयल का ओपन किया है, आप ये देखोगे गोकुल रिफॉयल का। इसको मैंने डिटेल वीडियो में भी डिस्कस किया, बट इसमें एक बार फिर से मैं दिखाना चाहता हूँ, हो सकता कुछ नए व्यूअर्स हैं। इसमें आप देखो प्रमोटर्स के पास 72.9, ठीक है, डीआईज के पास 1.01, अब पब्लिक में 26 परसेंट पॉइंट नाइन परसेंट का जो माल है वो आप देखो आनंद राठी के पास 9.57 परसेंट है, ठीक है। ऑथम इन्वेस्टमेंट के पास 3.14 परसेंट है, सिद्धार्थ एक्सपोर्ट के पास है, ठीक है, जीता जीता जी जीता जी गणेश जी के पास है 1.53, 1.53 इनके पास है 1.5। तो आप टोटल अगर देखोगे दस तीन तेरह लगभग 20 से 21 परसेंट, बीस इक्कीस, बीस परसेंट तो माल ऐसे इनके पास है, बड़े शार्क के पास है, तो ओनली सिक्स परसेंट रिटेलर के पास है। तो ये चीज़ें यहाँ भी ठीक वही जैसे indio count में गेम चल रहा है वही गेम चल रहा है। आप इसका रिजल्ट देखोगे अभी क्वार्टर का, तो जो इसका ये रिजल्ट आप देखोगे तो यहाँ पे सात सौ सतहत्तर, बहुत ही अच्छा अभी तक का आप देखोगे हाईएस्ट एवर इसका रिजल्ट है। और कंपनी को जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट हुआ है वो भी अच्छा हुआ है, eight point two five percent. तो ये सारी चीज़ें हैं। और अभी अब इसका हम चार्ट पैटर्न अगर देखते हैं, सेम चीज़ इसमें आप देखोगे कि इसमें भी बहुत ही आराम से जो इसने हाई बनाया था फोर्टी सेवन फोर्टी एट का, बहुत ही स्लोली स्लोली यहाँ से लेके धीमे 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 करके इसने ऑपरेटर यहाँ से लोगों को बाहर करने की पूरी की पूरी अपनी कोशिश कर लिया, लेकिन लोग माल बेच नहीं रहे हैं। तो इसमें भी आप देखोगे, ध्यान से देखिए, इसमें भी अगर हम देखें तो एक अच्छा फ्लैग पैटर्न बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा 35 का स्टॉप लॉस है, जो कि हम 34 कंसीडर करेंगे, थर्टी फोर, थर्टी फोर का इसमें स्टॉप लॉस। और अगर हम डेली बेसिस पे भी अगर हम टारगेट अपना देखते हैं तो अभी इस लेवल पे है। अगर हम यहाँ से तो भी अभी हमें यहाँ पे fifty two point three five का टारगेट देखने को मिल सकता है। अब इसी चीज़ को हम अगर वीकली बेसिस पे एक बार देखते हैं मैंने WEEKLY CHART ओपन किया है। WEEKLY CHART पे आप देखोगे तो ये था जो कि यहाँ पे 34 का ही, 34 का, 34.15 का यहाँ पे ये, अ, रिटेस्ट जो लेवल है इसका यहाँ पे आ रहा है। और अभी इसने जो ये ब्रेकआउट दिया था वो एक तरीके से फेल हो गया और ये अपने टारगेट को अचीव नहीं किया, वो टारगेट अपना अचीव करेगा 100 इन 1%। अगर इसी को हम monthly CHART पे ले जाते हैं, ये देखिए monthly पे भी देखिए, तो जितना बड़ा ये राउंडिंग बॉटम पैटर्न है, जितना बड़ा ये होगा ब्रेकआउट के बाद भी इसका जो टारगेट निकल के आता है वो ये निकल के आता है 64 का। तो और जो इसका लाइफ टाइम आई है 110 है। तो ये सारे टारगेट हम मुझे यहाँ पे आते हुए नज़र आ रहा है, इसीलिए मैंने, मैं तो इसमें मैंने ऑलरेडी पोजीशन बना रखी है और मैं, मेरी जो बाइंग है वो 39 की है। और आज मैं अभी एक्चुअली थोड़ा सा बिजी था, इस वजह से मैं देख नहीं पाया इस स्टॉक को। अगर कल इस लेवल पे मिलता है तो मैं थोड़ी और क्वांटिटी ऐड करूँगा। और एक यहाँ पे 64 का जो मेरा फर्स्ट टारगेट है 52 और 64, इसके लिए मैं वेट करूँगा। तो फ्रेंड्स, तो ये दो शेयर्स थे जो मुझे बहुत ही अच्छे लग रहे थे और इस मार्केट में भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग बने हुए हैं। तो कोई भी अगर चीज़ होती है तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में बता, अ, कमेंट कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स ब्रेक के बाद। जय हिंद, जय भारत।